कैलाश शिव मंदर जिसके रहस्य पर विग्यानिक हुए फेल देवो के देव महादेव शिव का एक ऐसा मंदर जो आज तक बना हुआ है पहेली पूरी दुनिया के विग्यानिक भी नहीं समझ पाए इस मंदर के रहस्य को महाराश्टरा के औरंगाबाद में स्थित ये शिव मंदर पूरी दुनिया के लिए एक रहस्य बना हुआ है बताया गया है कि ऐलोरा की गुफाओं में ये बना शिव मंदर छे हजार साल बुराना है जिसको बनाने के लिए साथ हजार मजदूरों ने लगबग डेड़ सो साल तक लगातार काम किया था इस शिव मंदर के खास बात ये है कि इसमें एक परवत के समान बहुत बड़ा शिवलिंग है लेकिन इस मंदर में कभी भी पूजा नहीं होती और आखिर बार इस मंदर में पूजा कब हुई होगी इस बात का पता भी नहीं लग पाया है इस मंदर को लेकर खूब रिसर्च की गई लेकिन इस मंदर के रहस्य के आगे विज्ञानिकों ने भी हार मान ली ऐसे मंदर हमारे देश में बहुत हैं जहां कोई ना कोई रहस्य छिपा है इस मंदर के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा लेकिन उससे पहले आप मुझे कॉमेंट करके बताईए कि आप भी किसी ऐसे मंदर को जानते हैं जहां पर कुछ रहस्य हैं हम उस पर रिसर्च करेंगे और आपके लिए जितना हो सकेगा उस मंदर के उस जगे के रहस्यों के रियल फैक्ट्स आपके सामने लेकर आएंगे तो कॉमेंट करके जरूर बताईएगा कुछ लोगों का मानना है कि इस कैलाज शिव मंदर का निर्मान धर्ती पर नहीं बलकि स्वर्ग में हुआ है जसके बाद इसे धर्ती पर स्थापित कर दिया गया क्योंकि इस मंदर की कला और नकाशी देखकर साफ पता चलता है कि इसे किसी मानब ने नहीं बनाया दरसल ये पूरा मंदर केवल एक ही चटान पर बना हुआ है चटान के अलावा और किसी भ्यवस्तु का इस्तमाल नहीं किया गया है चटान पर बनी भव्य मूर्तियां और कला देखकर पता चलता है कि उस समय तो ऐसी कोई मशीन नहीं थी जिन से इतनी बड़ी एक ही चटान को तराश कर ये मंदर बनाय जाए आहम तोर पर कोई भी मंदर नीचे से उपर की और बनाय जाता है लेकिन इस मंदर की खासियत ये है कि इस मंदर को उपर से नीचे की और बनाय गया है इस मंदर के निर्मान की कला ने ना केवल भारत बलकि पूरी दुनिया के विज्यानिकों को हैरान कर दिया है ऐसा कैसे संभब हो सकता है कि बिना किसी जुडाव के कोई इमारत हजारों सालों से खड़ी रह सकती है कुछ लोगों का कहना है कि ये मंदिर 6000 साल पुराना है तो कुछ का कहना है कि ये मंदिर 1900 साल पुराना है और इसे बनाने के लिए जरूर ब्रह्मास्त्र का प्रयोक किया गया होगा क्यूंकि ब्रह्मास्त्र ही एक ऐसा अस्त्र है जिसमें ऐसी शक्तियां होती है जो पत्थर को भी पगला सकती है इस भव्य मंदर के अंदर एक बालकनी भी बनाई गई है मंदर के बीच में कई पिलर्स को जोड़ कर फुल का निर्मान भी किया गया है और मंदर के नीचे कई सारी सुरंग बनाई गई है लेकिन ये सुरंग इतनी माया भी है कि वहाँ पोहचपाना हर किसी के लिए संभव नहीं है एक विदेशी व्यक्ती ने मंदर के नीचे एक सुरंग में अंतिम छोर तक पहुत जाने का दावा किया है उस व्यक्ती ने वापस आकर बताया कि मंदर के नीचे एक विशाल कमरा है जहां उसने साथ व्यक्तियों को देखा है लेकिन वो बार-बार अद्रिश्य हो जाते थे इस मंदर के उपर दुनिया के कई विज्ञानिक शोध कर चुके हैं लेकिन इसका रहसे आज तक नहीं जान पाया कोई तो ये है वो रहसे मंदर जिसके बारे में आज तक नहीं पता चल पाया कि आखर कैसे तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें और पेज को फॉलो करें